आशा है आशा है आशा है आशा है कुछ पाने की हो आस आस कोई अरुमा हो जो खास खास आशा है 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 कुछ पाने की हो आस आस कोई अरुमा हो जो खास खास आशा है और इसका आगे वाले पीछे वाले टॉपिक से को लेने देना नहीं है जो भी बच्चे नए एड होती हैं मैं उनकी एक इंट्रोड़क्टी क्लास लेता है वो भी बता दूँ है आप बस अभी पहले चेप्टर का नाम लिखेंगे वर्किंग कैपिटल सबी लिखेंगे जी वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट चेप्टर का नाम है वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट मेरी आवाज सब तक पहुँच रही है आप इसे में पॉजिटिव बैटे हुए कहते इंसान की जो पॉजिटिव थिंग्स हैं वो बड़ी काप मैटर करती है वो किस तरह से बैटा हुए आप इसे में अपनी पूरी की पूरी स्पाइनल कोड को सीधा करके बैटे हुए जुक के नहीं बैटे बिल्कु स्टेट होके बैटे तो वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट में मैं पाँच स्टार्स में से इस टॉपिक को पाँच स्टार्स ही देने वाला हूँ पाँच में से पाँच दूँगा क्योंकि ये चेप्टर बड़ा ही इंपॉर्टेंट है और पेपर में बार बार आता रहता है तो आप सब जो भी दूर दूर बैटे हैं वो भी समझ लें कि ये टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है और आप सब को ये टॉपिक ध्यान से करना है इसलिए आप सब यहाँ पर बैटे हैं तो पंदरा से बीस नंबर का मैंने नोट किया कि दूसों नंबर में से आरा है थेओरी और प्रेक्टिकल प्रेक्टिकल जादा आता है लेकिन हम थेओरी भी डिसकस करेंगे इसमें तो वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट बहुस्ट इम्पोर्टन टॉपिक है इस टॉपिक में हमारे लगभग चार लेक्चर लग जाएंगे चार लेक्चर लग जाएंगे डाय डाय तीन तीन गंटे के चार लेक्चर लगेंगे आज पहला लेक्चर है कहते हैं जब भी चैप्टर शुरू हो उसको पहले लेक्चर मिस्क भी करना चीए मैं यह अद्वाइज करता हूँ कि पहले में के में जो आगे आगया उसके बाद उसको पूरे चैप्टर तब तक खताम ना जए इंट्डिउस ना करें तो पहले लेक्चर आज हम शुरू कर रहे हैं मैं आपसे बहुत सारी बाते पूछूँगा आपने यहाँ पर बैठना है चुप चाप नहीं बैठना कंसेप्ट नंबर वन मैं आपके सामने एक रखने वाला हूँ आप सभी पहले उस कंसेप्ट वन को लिखेंगे आएए हम सब कंसेप्ट वन को लिखेंगे और हम यह देखेंगे कि यह कंसेप्ट कहता क्या है और हमें क्या बताना चाह रहा है आईए, आईए दोस्तों, concept 1, मैंने लिख दिया जी, चलिए जी, आप सभी concept number 1 पहले लिख ले, इस समय जो मेरे सामने नहीं भी बैड़े, वो भी अपने registers खोल ले, क्योंकि आपने बच्पन में सुने होगा, कि mathematics एक ऐसी चीज़े जो पढ़ने से नहीं आती, लिख लिख कर करने से आती है, इसी लिए आपके 6 मीने खराब हो सकते हैं, अगर आप अभी नहीं लिखेंगे तो, अभी लिखना है, यहीं समय है, समय निकलता जा रहा है, 14 सेतंबर आ गई है, अब नहीं करेंगे तो फिर 6 मीने और वेस्ट होंगे आपके, तो प्लीज, आप अपने study room मे बेड़े हैं, समय, laptop on है, मुझे देख रहे हैं, आप यहाँ पर वहाँ पर भी लिख रहे हैं, चलिए जी, concept 1, introduction, financial management के बारे में लिखा मैंने concept 1, की financial management क्या होती है, वैसे मैं इसकी अलग से चाहूँगा कि आप मेरी intro class जरूर देखें, इंट्रो क्लास में मैंने पूरा financial management समझाया है, तो मैं recommend करूँगा जिन्होंने intro class नहीं की, वो मेरी intro class जरूर देखें, तीन decisions होती हैं जी मुख्य दोर बड, financial management में three decisions are there, तीन, जैसे महात्मा गांदी जी के बापु जी के तीन बंदर थे, बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, और बुरा मत कहो, तीन बंदर थे बापु जी के, बिल्कुल उसी तरह से financial management में तीन decisions होती हैं, पहली decision का नाम है investment decisions, investment decision का मतलब है हमें पैसे क्यों चाहिए, what is the requirement of funds, पैसों का क्या करेंगे, पैसा पैसा कर दिया है, ले ले तू पैसा, हो जा तू मेरी, आज मैं आपको ए गाना पर दिखाने वाला हूँ पैसे क्यों पर, आज मैं विजे मालिया के एक स्टोरी दिखाने वाला हूँ, आपको वीडियो दिखाऊंगा, और दूसरी decision है, financial decisions, वो पैसे आएंगे कहां से, आपको एक करोड़ चाहिए, दस करोड़ चाहिए, कौन देगा है लक्ष्मी जी, लक्ष्मी जी का दिन आने वाला है, दिवाली वाले दिन, हर religion का व्यक्ती लक्ष्मी जी की पूशा करता है, तो दोस्तों, लक्ष्मी जी का सभाव बहुत चंचल है, एक जगे टिक के बैठती रही है, कभी यहां, कभी वहां, कभी यहां, अभी देखेंगे, दूसरी डिसीजन है, financial decisions, पैसे कहां से आएंगे, Companies Act 2013 में, पैसों के लिए, दोई sources रह रहे हैं, पहले hybrid source भी हुआ करता था, जिसको हम preferences बोलते थे, थोड़े से features उसके बास dementia के थे, कुछ features equity के थे, अभी हम देखेंगे, equity और dementia को देखेंगे, second decision के बाद, तीसरी decision, dividend decision लिख लिख लिए सभी ने, ठीग गई, अब आए concept number two, working capital management में, आप concept number two लिख रहे हैं, जैसे आपने देखा, कि investment decisions का मतलब होता है, पैसों की ज़रूरत, आप 11th class में गए थे, और 11th class में मैडम ने पहली बार बोला था, revenue expenditures and capital expenditures, revenue का मतलब था short term, और capital का मतलब था long term, short term and long term, short term का मतलब है, working capital decisions, working capital decisions, आज आप यहां बैटे हैं मेरे सामने, अभी morning में breakfast करके आएं आप सभी, कि आप कुछ ने कुछ ने जरूर खा के आएं, कोई चाई पी के आगया है, कोई coffee पी के आगया है, कोई सेब खा के आगया है, कोई masala नोसा खा के आगया है, क्योंकि उसकी family में माल लेते हैं उसकी ममी साउथ इंडियन है, अब कि आप मेंसे किसी की ममी Chinese होंगी तो मोमोस खा के आगया होंगे, लेकिन आप ने जरूर कुछ न कुछ खाया है, कहते हैं कि आप हर रोज जब सुबह कुछ खाते हैं, तो आपकी body में proteins, carbohydrates, fats आते हैं, उससे energy बनती है, और उस energy से आप काम करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से, एक company को चलाने के लिए, आपको energy की जोनुरत है, और रोज चाहिए वो energy, और उस रोज वाली energy का नाम है, working capital, मेरी बात आप सुन रहे हैं, working capital, तो working capital को हम short term decisions भी बोलते हैं, 11th class में accounts की नजरोज है, इसको revenue expenditure बोलते हैं, तो दो तरह की requirement होती हैं जी company को चलाने के लिए, एक revenue expenditures और एक capital expenditures, FM में हम इसको बोलेंगे working capital and capital budgeting, दोनों के दोनों important है, जैसे मैं आप से बात करूँ, रतन टाटा का नाम से हमने सुना हुए, रतन टाटा साब ने एक नया project start किया, नेनो गाडियां बनाने का, छोटा छोटी छोटी गाडियां बनाने का, middle class family के लिए गाडियां बनाने का, तो बिदाइए जी, रतन टाटा को नेनो बनाने के लिए पैसो की ज़रूरत होगी, तो मैं आपके कुछ example दे रहा हूँ, आपने सोचना है, आंसर में भी दूना, खाली आपने देखना है कि जो आपने सोचा था, वो गलत सोचा था, ठीक सोचा था, मैं आपसे कह रहा हूँ कि रतन टाटा को land purchase करना है factory बनाने के लिए, रतन टाटा को plant and machinery खरीदने है factory बनाने के लिए, रतन टाटा को laborers दखने है factory के लिए, और laborers को salary पे करनी है, raw material purchase करना है, अब इसमें मैंने चार बाते बोली है, चार में से दो चीज़ें तो short term है जिनकों working capital बहुती है तो मैं आपसे यही कहना चाहरा हूँ कि concept number 3 को थोड़ा सा लिखना शुरू करें short term investment decisions क्या होती है working capital decisions क्या होती है क्यों चाहिए होती है क्या ज़रूरत है इससे हमारे को आईए दोस्तों concept 3 लिखिए concept 3 short term investment decisions इस concept में जो भी बात आपको अच्छी लगे उसको underline जुरूर कर देना है मैंने बड़ी स्पर्ष्ट और नॉर्मल भाषा में लिखने की कोशिश की है आप सभी को बताने की कोशिश की है किसी किताब से नहीं लिए बड़े नॉर्मल नॉर्मल लैंगोज में लिखता गया 24 concept लिखे हैं पूरे working capital मेरे जोड़ो 40 questions लिखे हैं और दावा इस बात का कि अगर आपने ये questions इमानदारी से कर लिए तो इस दुनिया में कोई भी paper देंगे तो working capital का question तो होने वाला इस बार भी हमारी same figures याई थी paper में figures भी same थी C point को मैंने bold कराया working capital को मैंने लिखाया current assets minus current liabilities लेकन ये तो 12th class से बढ़ते आ रहे तो CS professional में तो कुछ अलग definition होनी चाहिए ठीक है हम उसकी अलग definition देंगे अभी देखते मुझे उमीद है कि जो बच्चे दूर भी बैटे हुए मेरे को इस समय देख नहीं पा रहे physically खाली देख पा रहे हैं मैं touch नहीं कर पा रहा उनको वो भी अपने study room में register में लिख रहे है क्योंकि कहते हैं लिखने के बाद ही कुछ चीज़ा समझाती है और ली audit नहीं करना है आपने तो see point देख लिख लिख ले हैं जिस अभी ने अब मैं आ रहा हूँ कि आपको ये बताना चाहता हूँ कि working capital की ज़रूरत क्यों है working capital क्यों चाहिए और working capital की management करते कैसे हैं पहले बताईए तीन स्टेफ तक समझाया कुछ आपको अचा मैंने आपसे ये कहना है कि वैसे working capital दो प्रखार की होती है एक होती है gross working capital और एक होती है net working capital अभी मैं समय आने पर बताऊंगा कि gross क्या होती है और net क्या होती है वैसे gross का मतलब होता है total of current assets और net का मतलब क्या होता है current assets minus gross का मतलब है आपको total कितने पैसे चीए क्यों चाहिए आप यह बदाईए आपको रोज मर्रा की जिन्दुगी के खर्चे चलाने है आप बदाईए Apollo tires चलिए आप इक ही बात करो company secretary in practice company secretary in practice आप आने वाले दिनों में आप मैंसे बहुत सारे बच्चे practice करेंगे क्या लग दो ही एक company secretary in practice जिसमें आप training आजकल कर रहे है उसको working capital की क्या क्या जूरूरत हो सकती है आप बता सकते है examples कि उसको funds क्यों चाहिए और उसकी क्या क्या working capital की requirement होगी company secretary in practice की कोई बच्चा बताना चाहिए में आप से एक तो अगर उसको office लिया है तो उस office का rent पे करना है तो rent पे करना इस revenue expenditure तो जितने भी revenue expenditures है उसको बोलते है working capital आज़ा आप सब trainees करेंगे training करेंगे तो आपको honorarium मिलेगा तो honorarium देना भी working capital है staff रखेगा वो चाय पानी के लिए तो staff की salary भी working capital है electricity की payment करेगा electricity की requirement भी working capital है उसमें computer purchase करेगा तो बताइए computer purchase करना working capital है या capital expenditure है ध्यान रखियेगा computer खरीदना is working capital नहीं है it is capital expenditure आप बताइए रोज चाय आ रही है, clients आ रही है उनकी बाते सुन रहे है खाना आ रहा है उनको कुछ ना कुछ snacks दे रहे है तो वो भी तो सब working capital है इन सभी चीज़ों के लिए company secretary के पास पैसे होने जरूरी है अगर नहीं होंगे तो उसका smooth functioning नहीं चलने वाला तो आज के chapter में हम यही discuss करने वाले हैं कि एक company secretary को working capital के लिए कितने पैसों की जरूरत हो सकती है और यही example हम किसी भी manufacturing company में लगा देंगे Britannia bread's में लगा देंगे Apollo Ties में लगा देंगे मारुती सुजुकी में लगा देंगे आप यह बताईए एक रिक्षे वाला भी सुबह जब चलता होगा तो उसको भी तो working capital के requirement होगी तो आप उसको कहीं भी use कर सकते हैं तो बताईए क्या concept number 3 लिख लिए concept number 4 में आगे है importance क्या है अगर आप यह ऐसा नहीं करेंगे तो क्या होगा आप एक restaurant में बैठ जाते हैं और खाना खाना शुरू कर दोते हैं pocket चेक किये बिना और पहली बार आप किसी के साथ गए हैं आप समझ रहेना जो मैं कहना चाहरा हूँ बताईए अगर आपने उसके बाद हाथ डाला pocket में और पैसे कम निकले तो आपके तो चेरे की हावाईया निकल जाएंगी हावाईया तो गल्ती क्या की थी आपने अपनी working capital आपने चेक नहीं की थी पहले चुछलिए concept 4 लिखिए concept 4 लिखिए importance of working capital खून है यह खून life blood है आपको भालू में आजकल लोगों को message आता है किसी को A plus का खून चाहिए किसी को कुछ चाहिए बताइए ऐसा क्यों क्योंकि body को चलाने के लिए एक normal level का खून होना चाहिए उसके platelets उतने होने चाहिए डेंगू को मच्छर जब काटता है तो उसमे platelets कम होने शुरू हो जाते हैं और सब लोग खीनू खाते हैं खीनू का नाम सुने कभी आपने और उनको blood की जुरूरत पड़ती है तो मैंने का blood की जुरूरत पड़ती है वो working capital ही है क्योंकि इसके बिना वो काम ही नहीं कर सकता Apollo tar को underline करना है मैंने example दिया company secretary in practice अभी Apollo tar आपके सामने लिखा है आप सबके घर में गाड़ी है और उस गाड़ियों में tar लगे है tar Apollo के भी हो सकते है अब Apollo अगर tar बनाती है तो उसको working capital के लिए किस किस के लिए पैसे चीए है वो लिख दिया मैंने raw material के लिए salary के लिए wages के लिए expenses के लिए और overage के लिए normal day to day खर्चे चलाने है भाई साथ उसके लिए आपके पास working capital होना जरूरी है मेरी बात अब समझ बारे है मैंनम ठीक है concept number 4 क्या सभी नहीं लिख लिया सुभान अल्ला सुभान अल्ला सब लिखिए हैद्र वाइब में पैटे वाइब बच्चे लिखिए अमेरिका में पैटे वाइब बच्चे लिखिए कानपूर वाले लिखें सब लिखें अभी तो हम लाइफ में आगे बढ़ेंगे concept number 4 मैंने लिखा what is the importance of working capital आप बदाएए आपकी बोड़ी में blood pressure एक normal level का है अगर वो blood pressure उतना ना रहे low हो जाए या high हो जाए तो आपको चक्कर आएगे नहीं आएगे हाँ या ना तो बोलिए चक्कर आएगे नहीं आएगे बिलकुल आएगे आपकी बोड़ी में temperature पता आपको कितना है male body हो या female हो आपको पता आप कौन है आप बताईए आपकी बोड़ी में temperature होना कितना ज़रूरी है कितना होना चीड़ नारबल temperature 98.3 या 4 चलि कोई नहीं आज जाकर आप सबने मूँ में thermometer डालना है क्लास के बाद और चेक करना है कि आपकी बोड़ी के अंदर कितनी गर्मी है हमारे अंदर गर्मी होनी चीए कम से कम normal 98.4 तब तो सब काम चलते रहते हैं इससे जादा गर्मी हो गई तब भी काम नहीं चलेगा इससे कम गर्मी रही तब भी काम नहीं चलेगा इसका मतलब किसी भी चीज़ को चलाने के लिए smooth smooth working capital का होना ज़रूरी है 98.4 में आपको अंदर अच्छा लगता है ना बॉड़ी में अच्छा फिलीग आ रही है और कई पर temperature जादा होता है अच्छा लगता है नि इसका मतलब आपको working capital smooth चलाने के लिए company को चलाने के लिए आपको normal working capital की ज़रूरत है तो उसको निकालने कैसे आप जहाँ बैड़े मेरे सामने कोई दो चपाती हाँ लंच में खाएगा कोई तीन खाएगा कोई पराटे खालेगा कोई तीन डोसे खाजाएगा कोई दूथ पीएगा आप सबकी requirement अलग अलग है क्यों क्योंकि आपकी body का structure अलग अलग है क्यों आपकी body का weight अलग अलग है आपकी requirement क्या पता कल जादा काया इसलिए आज कम खाना चाहरे है कुछ लोगोंने Monday का वरत रखा होगा तो वो कम खाएंगे कुछ दलिया खालेंगे कुछ खिचड़ी खाएंगे लेकिन आप सभी कुछ ना कुछ तो जरूर करेंगे क्योंकि आपकी working capital की जरूरत है क्या बात समझ आ रही है हाँ तक तो मुझे क्या करना है as a company secretary as a chartered accountant उसको determine करना है तो एक बार आज़े यह concept 5 में फिर मैं आगे चलूँँगा फोड़ा सा concept 5 लिखना पड़ेगा आपको पीघा पार्ड़े नें करना है झाप शखके लिए झाल हीं झाल है झाल जढ़ेगा है झाल इब करके लिए working capital management में basically दो steps मैंने यहां पर लिखें management का मतलब है कि आपको यह determine करना है कि आपको working capital कितनी चाहिए पहला सवाल है कितनी चाहिए और दूसरा सवाल है वो कहां से आएगी कितनी चाहिए और कहां से आएगी estimation of working capital how much funds are required smooth functioning को underline कर देंगे smooth functioning को underline कर देंगे ठीक है smooth functioning को underline कर देंगे तो मैंने का जी working capital management में आपके दो steps है step number one is estimation of working capital requirement and step number two from where funds can be procured मैं आज की class में पहले स्ट्रपी कवर करूंगा कि आपको कितने पैसू की ज़रूरत है estimation कितनी है अच्छा बुक तो मिल गए यह आपको तरह बुक खोली है जबी एक बार बुक खोली है नए edition की जो बुक मिली है जिसमें पीछे हमने बढ़ी सारी बच्चों की photograph बनाई है जो बच्चे यहां से पास हो चुके हैं उनके marks भी लिख दी अंदर भी बढ़ी सारी photos रखें टेस्टिमोनियल्स रखें सरीता तिवारियक लड़की है जिसके पिछले से पिछली बार आये थे उसके नाम फोटो रखें टेस्टिमोनियल्स लिखें कितने कितने नंबर किस किस किया आज यह वली बुक कह रहा हूँ ठीक है यह वली बुक ठीक है आप इसका page नंबर A निका लिए जड़ा देखिए A नंबर में कुछ लिखा हूँ है मैंने कितने concept से जड़ा देखिए कितने concept लिखें हम इस chapter में 24 concept कवर करने बादे 24 concept क्या पाँच concept भी सब नहीं करा रहे मैं तो 24 करा हूँ हूँ अब इसमे theory भी covered होगी practical भी होगा जड़ा देखिए इसमें पहला concept कौन सा है introduction लिखा हूँ है मैंने टिक लगाए आपने introduction लिख लिख लिए है जो मैं concept लिखवा रहा हूँ उसकी numbering भी इसके साथ ही है इसमें concept टू कौन सा है types of investment decisions आपने अब यह भी लिखा है investment दो तरह की होती है चल दीजे टिक लगा दीजे अभी तक हम ने पांच concepts तक लिखा है पांच तक लिखा है पांच वाँ आपके सामने पांच वाई है सामने पांच वाई है पांच वाई है आपके सामने स्क्रीज में आ रहा है आप एक बार अंदर आ रहे हैं तो पर फोरी के कोश्टन लिखा लिए प्लीस हम इस समय इस चेप्टर के थोरी कर दें पहला पेज ही है उसके बाद पर पालिटी के थोरी कोश्टन लिखें है पहला कोश्टन पढ़िएगा पहला कोश्टन लिखा हुआ है What is the meaning of working capital management? C.A. में आ चुका है, C.S. में आ चुका है बहुत बार आ गया था, इसलिए मैंने अटेंप्टर नी लिखा फिर मैंने लिख दिया 5 स्टार कोश्टन, ये 5 सितारा कोश्टन है कोश्टन क्या था, What is the meaning of working capital management? तो आपको कोई notes नहीं मना नहीं, मैंने question answer form में हर चीज़ लिख दी है तो आंसर 1 पढ़ते हैं, मैंने कुछ लिखा है इसमें मैं चाहता हूँ कि आप सभी पहले इसके answer के नीचे जो last paragraph है need for working capital उसको पढ़ेगे need for working capital need for working capital, ये paragraph आप पढ़ें कि working capital की क्या ज़रूरत है बुक में चे पढ़ना है, पहले question का answer पढ़ना है need for working capital, पढ़िए first question का answer पढ़िए जो भी चीज अच्छी लगे, underline करते हैं, आपकी आदत बिगर चुकी है, खाली आखों से पढ़ते हैं, हाथों से भी पढ़ेंगे, आखों के साथ हाथों से कुछ ना कुछ हाइलाइट करेंगे, कहां चले गए वो बीते वो दिन क्या ओड़े आप लोगों को, पहले तो अब underline करते थे, highlight करते थे, कुछ ना कुछ लिखते थे margin में, अब तो पता नहीं क्या कोरे कोरे से बन गए, कुछ निखते नहीं, कुछ नहीं, underline कीजिए, कुछ ना कुछ तो अच्छा लगा हो, कुछ ना कुछ तो line ठीक लगी होगी, underline करें, marker लेकर आना है, highlighter लेकर आन मैंने कहा जी question 2 में लिखा है how many types of working capital are there कितनी प्रकार की working capital होती है जबाद देखिए मैंने कितनी प्रकार की working capital लिखी है gross working capital and net working capital gross का मतलब क्या लिखा मैंने current assets का जोड़ करना है बस current assets का current assets का current assets कौन से होते है as per company like 2013 definition है change हो चुकी है even furniture भी current assets हो सकता है अगर आपकी intention है उसको 12 महिने पेचने की तो आपको furniture को भी current assets पे दिखाना पड़ेगा वैसे current assets कौन से होते है ऐसे assets जिनको आप 12 महिने में बेचने के लिए intention रखते हो तो आप देखे एक्जामपल का लेखे है बार भी क्लास से पड़ते हारे cash betters stock BR prepared expenses यह सब current assets होते है current liabilities example देखे गरा current liabilities के अब जो आपको paper आएगा आपके examination में वो question बताने जा रहा हूँ question 3 आ जए है और लिख लिए important है paper के लिए और हम इस question को पूरा discuss करेंगे तभी जाकर हम practical दर पाएंगे तो question 3 important mark करें मैंने इसमें लिखा है ऐसी कौन सी बाते है जो एक company की working capital को change कर देती है या affect करती है तो मैं आप जो पूछना चाहूँ है दोस्तों आप सो बैड़े ही मेरे सामने होनहार देश के होनहार नोजवान बैड़े वो दिन धूर नहीं जब मेरी इंडिया टॉप लेवल पर आने वाली है आप बदाएए आप सब कोई भी काम करते हैं कुछ भी रोग करते हैं मैं तो कहता हूँ एक चाय का कप भी पीते होंगे अगर तो उसमें भी कुछ ना कुछ आपके माइन में फैक्टर ज़रूर चलते होंगे कि कौन सी दुकान से पीनी है और कौन सी दुकान से नहीं पीनी आप सभी ने CA, CS और CMB का कोस जोइन किया है इनमें से एक कोस जोइन कर लिया 12th class के बाद आपके पास choice थी कि आप इन तीनों में से कुछ भी कर सकते है आपके दोस्तों ने कुछ किया भी नहीं वो भीकों पास कर रहे है क्योंकि जिंदगी के मजे लेना चाते हैं पहले ही कोई बात ही नहीं आपने CS जोइन किया जिस दिन जोइन किया था याद कीजिए वो दिन फड़ा था आँखों में एक सेकंड के लिए दोबार से पिक्चर्स लेकर आईए आप registration करा के आए थे डाफ जमा करा दिया था study material बिल गया था आपने घर में उसको देखा था कुछ इस तरह से ऐसे देखा था और आपको लग रहा था कि आदी चीज़ों तो आपने की हुई है उस दिन आपके पाउं जमीन में नहीं पढ़ रहे थे आदे आदे फुट उपर थे क्योंकि आप लगता है वो गया मैं तो आदा बन ही गया लेकिन कहते हैं बड़ों का कहा और आवले का खाया हुआ दीरे दीरे पता चलता है लेकिन दीरे दीरे इश्क आपको पता चला कैसे होता है फॉंडेशन किया एग्जिक्यूटिव किया अब आप तो प्रफेशनल में आगे हैं और आप इससे पीछा छोड़ाना चारे हैं कि जल्दी से क्लियर हो जाए आप बदाएए आप मुझे एक चीज़ बदाएए आप मैंसे जितने बच्चों ने भी CS किया इन में से मैं आपसे पूछू हूँ कि CS क्यों नहीं किया तो आपके माइड में कुछ फेक्टर्स होगे मेरे को लगता है कि एक फेक्टर ये भी हो सकता है कि CS में अकाउंट्स कम है और आपका हाथ प्रेक्टिकल में टाइट था आज भी टाइट है इसलिए तो फानेंशन वाने दिक्कत आती है मैं ये कहता हूँ कि आपका हाथ टाइट था मैं अपनी करफ से आड कर रहा हूँ आप बुर मत मनाईएगा अपने 아प मत लेकर चलियरा मैं तो ऐसी बivot हूँ आप रामलाल की बात कर रहा हूँ आप रामलाल नहीं हो लो आप राम प्यारी भी नहीं हो मैं तो राम प्यारी के लिए बोल रहा हूँ इसमें आपने C.A. में सुना था कि result बड़ा दंदा आता है कि पिता जी अपने बेटे के साथ भी paper देने जा सकते हैं हद दो गई दो गई दोने paper देने जा रहे इसलिए आप दर गए थे आपने C.A. नहीं किया मैं तर रामलाल की बात कर रहा हूँ रामलाल को लगा कि में शुरू में ट्रेनिंग नहीं कर सकता तो उसने आपने इसलिए C.A.S. किया आपका law में बड़ा जादा interest था इसलिए आपने C.A.S. किया आपको इसकी scope अच्छी लग रही थी इसलिए आपने C.A.S. किया मैं तो कहा रहा हूँ कुछ भी हो सकता है कुछ भी factors हो सकते है लेकिन एक बात दो बिल्कुल पक्की है आपके mind में factors थे तभी आपने इस decision ली बोलो हाँ या ना तो बोलो इसी तरह से आप बदाईए आपकी company Apollo Tires है आप नए नए finance manager इस company के चुने गए हो आपकी wife आपकी नहीं नहीं marriage होई है अभी आपकी wife MRF Tires में है बदाईए वो भी टायर company में काम करती है आपकी girlfriend डलब टायर में है वो भी टायर में काम करती है आपकी brother-in-law sister-in-law भी radiate टायर में सारा खांदान टायरों की company में काम करता है और आप नहीं नहीं पॉइंड हो कहां भी Apollo Tires में आप मुझे बदाईए आपका management director आपको कहता है कि working capital की जरूरत कितनी है प्लीज estimate करके बदाओ Mr. Finance Manager आप बदाईए क्या आप अपनी wife से पूछ सकते कि MRF Tires की कितनी है क्या वो ही बोल सकते कि अपनी girlfriend से पूछ सकते है माल लेते है आपकी wife कहती है कि 15 लाग रुपे उनको चाहिए working capital के आपकी girlfriend कहती है हम तो 8 लाग में काम कर लेते है आपका brother-in-law कहता है हमें 12 लाग चाहिए बताईए जी क्या लगता है इनके basis पे आप अपनी estimation कर सकते हैं या नहीं बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं क्या पता इन्होंने कितने task बना रहे है ये कितने बना रहे है ये कितने बना रहे है इसका मतलब आपके अपने अलग factors होंगे इनसे मिलते जुलते नहीं होंगे तो मैं आप सभी को यही बताने जा रहा हूं कि factors कैसे होते हैं आएए एक बार आप अपने register में लिखें concept number 6 concept 6 चलिए पहले concept 6 लिख ले types of working capital types of working capital types of working capital मुझे मालू मैं कि आप सब लिख रहे हैं मुझे मालू मैं कि आपके लिए 6 महीने कितने important है आप जानते हैं मुझे मालू मैं कि आप पास होना चाहते हैं पस हो नहीं पारे लेकिन इस बार आपने अपने आपको कहा है कि मैं पास होके दिखाऊंगा दिखाएंगे दुनिया को कि हम पास हो सकते हैं अभी तक तो पास ही होते याए तो फिर हिम्मत किस बात की हर नहीं फाइनल में तो आए पास हो के तो आए तो बढ़ाईए नहीं हिम्मत मत हरिए एक कदम और उठाईए Current Assets के नाम आपको पता ही है Current Assets क्या होते हैं लिख ले Those Assets which can be converted into cash ये Fix Assets भी आ सकते हैं इसकी कैटिगरी पे Company Act 2013 के हिसाब से अभी लिख ले और जो भी मैंने चित्र बनाए हैं आप उन चित्रों को जरूर लगिए क्योंकि थेओरी के कोशनों में चित्र बनाने बहुत जरूरी है अभी मैं किताब देने वाला हूँ जिसमें उसका नाम है चित्रों वाली किताब आपने हर थेओरी के कोशन में वो सारी फोटोस डाल देनी है फिर देखिए कैसे नहीं आते नंबर इस बार भी थेओरी आई थी इस बार भी थे बच्चे के 95 आ गए कैसे आए क्योंकि उसने थेओरी को प्रैक्टिकल बना दिया फोटोस बना दी नंबरिंग से लिखा आगे तो आपके क्यों नहीं आ सकते बिलकुल आ सकते अब आप यहां से रिवाइज श्वडूल अटा सकते हैं क्योंकि यह जो लगता है कि शायद थोड़े दी प्रिंटिंग में अब तो कंपनी राग्ट 2013 आ गया आप लिखते हैं आज पर आज पर कंपनीज एक्ट 2013 2013 2013 यकीन मानिये यह 2013 आपकी लाइफ में खुश्यां लेकर आया हुआ है यह 2013 भहुत कुछ आपको देने वाले है क्योंकि इसने पुराने लोगों को आउट्डेटिड कर दिया है अब आप भी का समय आ गए है आप भी की जिनरेशन आ गई है आप चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं ट्रेनर बन सकते हैं प्रेक्टिस कर सकते हैं क्योंकि पुराने लोगों पढ़ने वालों नहीं हैं वो तो उपर जाने के तियारियां कर रहे हैं अब आप भी का समय है क्या सभी ने फोटो बना दी मैंने इसमें फोटो में कह लिखा है T0 T0 का मतलब कहा है वर्तमान काल अभी का समय है T0 T12 का मतलब कहा है 12 महीने क्योंकि साल के 12 महीने होते हैं तो चलिए, T0 सो T12 लिख लिया, तो अधा जल्दी जल्दी लिखना है, ठीक है, आएए, हम आगे चलेंगे, और बिल्कुल आगे चलकर liabilities के बारे में लिखेंगे, those liabilities, which are to be paid, underline कर देंगे, within 12 months, और यहाँ पर भी, Companies Act लिखेंगे, लिखेंगे ज़से घुच्पडव को पिता है, बारे, और धज लिखेंगे, बारे, बारे, और मैं खरेञे, गारू भीकीता, हमासे सासे, यारे, खरेंगे, Case सिरेंगे, ओ writing, कर दोड़, आख kaikती टो ँिखेंगे, भीकी, containers, लिभका ऑ kinda बारे, औरे इंगेक लारे संबन के प्हीं सिखेंगा के जद एचिछुणी मेंच्राइध इाक प्यालीム भाइबूणीu कराइब क्यांते जबु़द execution क्या लगता है जी लाब बेंटी तक लिख लिया अच्छा अभी तथ हमने जो भी सीखा एक छोटी सी बात सीखी कि कि किसी भी कंपनी को वर्किंग कैपिटल के ज़रूरत पढ़ सकती है और पढ़ती है उसके बिना वो अपना स्मूथ वर्किंग नहीं कर सकती अब सवाल आता इस वर्किंग कैपिटल विच अप्टिमम तो पहले साथ लिखेंगे फिर छे लिखेंगे अच्छली नमबरी तो पहले नमबर साथ लिख लेंगे अप्टिमम रिक्वार्मेंट और वर्किंग अप्टिमम अप्टिमम को मतलब है कितनी पर्याप्त जरूरत है ना जादा हो ना कम हो कई बार आपके मन की सबजी बनी होती है शाही पुनीर बनाया मालो ममी ने शाही पुनीर बनाया उस दिन आपको दो चपातियां खानी होती है वादे नार्मल दो ही खाते हो जिसे आपके मन की सबजी होती है आप उसने जादा खाय जाते हो आप कही विवा में जाते हो किसी के यहां और आप जल्दी पहुँच गए स्नैक्स खा खा के परिशान हो जाते हो सारे स्नैक्स खीच देते हो अंदर से अवाज आती है मत खाऊ नहीं खाऊँगा चीला खाऊँगे ये खाऊँगे वो खाऊँगे उसके बाद जैसे डिनेशन होता है मेन मेनू उसमें शर्म नहीं करते पलेट पकड़के अंदर से आवाजे आ रही होती है मत का मत का रामलाल आप पेशर भी दिखाते हो समय आप आप्टिमम नहीं खा रहे ज्यादा खा चुके हो और आप्टिमम आपको मालूम है कि विवा में आजकल आखरी स्टाल चूरन की गोलियों का रखा हो और उने किसी कॉंसेप्ट के बैसित पर रखा हो हो ना क्योंकि आपने आप्टिमम तो खायो नही जादा खीच लिया अब चुरन की गोलियों लेदे हैं या साथ में रास्ते में जरुल्वत बढ़े ही मैंने तो एक भीअ में कह वाँ इनों भी रखे हो थे इनों के शैशे रखे हो थे रास्ते में इनों लेदे रहना क्योंकि आपने जादा खा लिया इसका मतलब कोई भी चीज optimum अच्छी लगती है ना तो optimum से कम और ना optimum से ज़्यादा मेरी बात अब समझ बारे जो मैं बोलता ना रहा हूँ अब optimum निकालने कैसे कैसे calculate करें इसको निकालने के लिए हम कुछ factors को दिमाग में रखेंगे तो चलिए जी बस theory का concept शुरू होने वाला है हम factors को दिमाग में रखेंगे तो आएए लिखिए concept number 6 बनाईए इसको तोड़ी नमबरी में दिक्कत आगई concept 6 लिखाए आपने पहले 6a factors affecting working capital requirement concept 6a 6a factors affecting working capital requirement बढ़ा ही important concept हो जी important बार करें पेपर भी आएगा और जितने भी practical questions करेंगे अगर ये concept समझ नहीं आएगा तो question तो कर लेंगे लेकिन अंदर ने पता नहीं चलेगा क्यों कर रहे हैं ऐसे 10-12 factors है जो important होते हैं working capital की estimation को optimum निकालने के लिए पहला factor आप लिख दीजे nature of business तीन्चा लाइने छोड़ देना मैं कुछ लिख रहाँ गो अभी nature of business लिखा तीन्चा लाइने छोड़ दी नहीं छोड़ी तब भी को दिक्कत नहीं है फिर management thinking लिख कर तीन्चा लाइने छोड़ देना operating cycle दो लिखा ही है मैंने उसको लिख लेना लाइने operating cycle में important mark कर देना कई बर खाली operating cycle के उपर short नोड आ गए आप बताईए आपने foundation में जब जोइन किया आपने जिस दिन registration शुरू किया उस दिन से आपकी operating cycle शुरू हो गई और जिस दिन नोकरी लगेंगी member बनने के बाद वहाँ जाकर operating cycle पतम होगी बीच में बड़े सारे पढ़ाओ थे जैसे वैश्रो देवी करते जाते हो आप भीच में पूछते हो कहां पहया है भवन आपको बीच में कोई भी कहते तो क्या कहता है यह रहा पास में क्योंकि आपकी हिम्बत बढ़ाना चाहता है जब्कि पास में नहीं था वह तो बदाईए जी operating cycle सबने लिख ली इसमें चार बाते लिख ली है तेरा ध्यान से बस ये चार पर बाते लिखने का काम लिख ली है आज की class में चो लिखना था लिख लिया अभी बस ये लिखना थोड़ा सा longer the operating cycle higher will be the investment सम्झाओंगा अभी लिख लीजे सम्झाओंगा explain करूँगा अभी लिख लीजे मैंने लिखा है longer the cycle बदाईए जिसको जितना समय जावा लगते CS बनने में राम लाल को लगे चार साल मोहलाल को लगे पांच साल बताईए लाइफ में कौन जल्दी सेट होगा राम लाल या मोहलाल राम लाल जल्दी सेट हो कौन जादा examination fees पे करेगा बार बार मोहलाल जादा देगा जादा paper दिये किसकी नोकरी बाद में लगेगी किसकी जाब किसकी बाद में लगेगी marriage किसकी बाद में होगी अब आपकी उपर है कि इस बार clear करना है आगर निकलिए इसमें पांच स्टेजिस हैं आप उनको लिख लें एक बार सबसे पहले कच्चा समान आता है पिज़ा बनाना हो तो डॉमिनोस पिज़ा वाले क्या करते होंगे पहले पिज़ा बेस खरीते होंगे कच्चा समान पिज़ा बेस सबजियां खरीते होंगे फिर उसको ओन में डालते होंगे आपने दघए पिजा बनते हैं और ओवन में ऩाती है फिर बिजली चलती है फिर ओवन गल्ब होता है उसमें आवाज पिर फिर पिजा बन जाता है आपको लगते है ऐसी खाले मेई वो डबे में डालते finish good करते हैं फिर उसमें tomato ketchup डालते हैं napkin's रखते हैं फिर हुँ कहते हैं थैला घर से लाए ओ क्या आप कहते हैं थैला तो आप़ी देदा वो कहते हम ने दे लिये कुछ भी ऐसी ले जाओ पर कुछ लोगों ने क्या किए कुछ पिज़ा वालों नहीं प्लास्टिक के नहीं कागज के थाले बनाए हुए उसमें डाल के देते हैं प्लास्टिक तो मंदी हो गए आज गर ले जाते हो फिर खाते हो फिर उसकी इनरजी बंगती है बदाए कितनी बड़ी साइकल रही सुबह समान आया वेरिकिन प्रोस में कनवर्ड हो तैयार हो आप बर ले रहे और मान का चलो पिसावाला के आज खालो पैसे दो दिन बात देना अधिकर्दी आप तो कभी दुबारो उस दुखान पर जाओगे नी क्योंकि पैसे देने हो तो पताएगे जी पांच स्टेजिस लिख ली क्या सभी ने सभी ने चलिए अब और नी लिखना है एक चित्र बना कर और मी लिखना है फोटो बना लिजिए फोटो में बहुत ध्यान देता हूं 95 मार्क तभी आएगे चाब आप फोटो बनाएगे ऑपरेटिंग साइकल की फोटो बनाएगे और जो यहां से नहीं पढ़ रहे उनको फोटो में दिखाईए उनको कहिए तो हमारे पचाण नमबर में आ सकते हमारे आएगे ओपरेटिंग साइकल आप अप अमेनुफेक्टरिंग बिजनस यह लिखा है ने operating cycle of a manufacturing business सबसे पहले आपके पास cash था cash आपने उसका कच्चा समान खरीवा कच्चा समान raw material manufacturing किया उसको WIP में convert कर दिया अभी समझाऊंगा आप अराम से चित्र तो बनाईए और चित्र रटना नहीं logic समझाऊंगे आपको logic समझा जाएगा जिन्होंने बना लिया इस चित्र को माइंड में माइंड में जरा सोचे इस माइंड में जरा सोचना शुरूआ पिक्चर बनाएं फोरेड में पिक्चर बनानी है question پ। में अबर प्प॥ोरैड में पिक्चर बनाएं क्याourt कर Tschundas सबसे पहले कच्छा समान करीदा, उसको प्रोड्यूस किया, आप सबने मेरे सामने वर्किन प्रोग्रेस बाढ़े हो, आपना फॉंडेशन से पहले रहा मिटिरियल थे, आपना डास करने के लिए तयार हो रहे थे, अब आप डास कर रहे हो, कोई 70 परटन में डास कर रहा है, कोई 80 में डास कर रहा है, कोई 20 परटन में डास कर रहा है, जिस दिन, 25 फेर्वरी दिख वाले दिन, आप पास हो जाओ ले, तो आप उस दिन 100 परतिशत बन जाओगे, सोचिए कितने खुश हो गए आप, आखे बंद करके सोचिए, आपने रिजर्ट देख लिया है, आप पास हो गए हो, आपके पूरी बाड़ी के हर एक सेल में कितनी खुशी सी है, आपने महिनत की थी और आप पास हो गए, ऐसी खुशी आज तक आपको कभी मिली नहीं, ऐसा ऐसास हो रहा है आपको, आपकी पूरी बाड़ी के एक सेल में खुशी है, तब आप फिनिश गुट बन जाओगे, फिर जॉब लगेगी, फिर जॉब में एक मीना काम करो दो, तो पैसे दो एक मेरे बाद मिलेंगे, डेटर्स, आपने पिर जिससे उधार लिये थे, उसको देरो थे, तो अपरेटिम साइकल लिख लिए है, सबी नहीं लिखा है, ये सबी नहीं लिखा है, ठीक है, पिल्कु अभी, और कुछ नहीं लिखे ला, बह। लिख blossom लिख लिए है, बह। लिख लिख लिए है, अब मैं आपके कुछ बाते पूछू है, और पिर आपको बधाएंगे, और आपके लाइफ में जादू होना शुरू हो जाएगा, आए, जादू तेरी नजर, मैं अभी आपके जमने हैं ये कह रहा हूं कि आपको working capital estimate करना जरूरी है ये बात हम सर्व समझ चुके हैं अगर आप optimum estimation नहीं करेंगे तो आपका profit ज्यादा नहीं होगा optimum estimate करना भी बहुत जरूरी है ना ज़्यादा ना कम लेकिन इसको estimate करने के लिए कुछ factors बड़े important है जी factors affecting, affecting, working, capital, requirements अब ये theory में बार बार आ रहा है अब ये पांच मिनटे और आप में ध्यान से बात सुन लीना तो आने विए तील लेक्टर्स बहुत इसी हो जएगा और नहीं सुनी फिर भी टीर लेक्शर तो करने ही पड़ेंगे। लेकिन भाड़ी होगे सान। इसलिए ध्यान चेसे पांश में तूर इसलिए और गहरी सीशांस ले लेंगे हैं ? बनावे क्योंसों जुक के बैठना लौड नहीं है यवर ऐसे बैठें कुछ तोarna शेट में लमी तांगे कहली है रायम से बैठें इसे नहीं बैठना बैराен ओभी आज ऑट जूगना ने है ठीक है तो अभी मैं आपसे ये कहना चाहरू कि आप सभी को जब working capital की estimation करनी है तो कुछ factors का ध्यान रखना है इसको रोल दे factors affecting working capital requirement मैंने पहला factor लिखा nature of business आप किस business से belong करते हैं मैं कहते हूँ जी इस दुनिया में चार तरह के business होते हैं पहला business मैं बोलूँगा ऐसा होता है जिसका मैं नाम रखूँगा manufacturing business या manufacturing industry क्या आप मैंसे कोई example बता सकता है मैंने जो अभी example दिया Apollo Tires का बताइए यो service industry थी या manufacturing industry थी ठीक है बहुत बढ़ी है इसके साथ साथ मैं आपको यह कह रहा हूँ एक industry होती है जिसका नाम है contract industry और last होती है job and batch industry costing में आपने किया हूँ अब मुझे मालूँ है आप मुझे बताइए Britannia breads कोंसी industry मानी जाएगी manufacturing मानी जाएगी आप मुझे बताइए HDFC bank कोंसी company मानी जाएगी service industry मानी जाएगी आप मुझे बताइए Larson and Torbo Larson and Torbo Metro's बना रही है Bridges बना रहे है कोंसी industry मानी जाएगी आप मुझे बताइए Vandana Luthorah शेहनाज हुसेन रित्तु बेरी बेरी? हाँ Fashion designer यह कहा हैंगे Job and batch में आएगे आप सब बेरे सामने ही बैठे हैं मैं आपसे एक सवाल करता हूँ सबसे जादा working capital आपको क्या लगता है? कोंसी industry में होगी? manufacturing में? service में? contract में? या job and batch में? मुझे लगता है कि यह तो बिल्कुर answer ठीक है contract में तो होगी होगी क्योंकि आपने पढ़ा हुआ है contract तीन-तीन साल सक चलते हैं लंबे समय के होते हैं यह तो बाब ठीक है उसके बाद किस में चाहिए होती हो? बहुत बढ़िया तो नीचे लिखिएगा नीचे लिखिएगा कहां नीचे? इसी के नीचे लिखिएगा आपने जगा छोड़िएगा तीन-तीन चल लाइन की लिखिए लिखिए in case of manufacturing and contract industries in case of manufacturing and contract industries generally working capital requirement is higher is higher than service job and batch industry and batch industry अचा कोई पी पाद लिखिनी है ना इसने लिखिए कि मैं लिखवा रहा हूँ आपको अगर नहीं समझाई तो पूछ रखते हैं बले क्लास के बाद पूछे लेकिर पूछ रखते हैं मैं कोशिश करूगा कि आपको दूसरे के जूर किना बढ़े क्या लगता है जी ये बात सबको क्लियर हो गई ये जो मैंने लिखी है समझ आ गई और मैनसेटिरिंग में क्या होता है रा ममेटियल खृतते हैं एक प्रॉसस में जाता है हिर फिर फॉसेस टू में जाता है पिर ठूमियर्य जाता है प्री undertaking अधा Prague के बादा दूसरा फेक्टर आपने लिखा था management thinking चेक कली आप लिख चुके हैं आप भूले लेकि मुझे याद आपने लिखा था management perception आप जिस company में वो करते हैं उस company की management की thinking कैसी है आपको मालूब है आपकी तील प्रकार की thinking हो सकती है आप aggressive हो सकते है आप conservative हो सकते है conservative आप moderate भी हो सकते है तील aggressive moderate conservative आप सब बैठे हैं ने मेरे सामने हैं आपकी तील personality हो सकती है बताएजी aggressive का मतलब क्या रहत है जो high risk लें आपने कभी देगा है motorcycle आजकल बच्चे बड़े zigzag में चलाते हैं और especially अगर रात को देगें तो कुछ काफिलों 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 रात को 11-12 बची के आसपस चलता है ओ ती तेते जवाज करते हुए जाते हैं जिग-जाग में उपर स्टंट मारते हैं बड़ा high risk लेते हैं मजब होता आता लेकिं और जब गिर जाते हैं तो 6-6 महीने तक आस्पिटिल में रहते हैं क्योंकि पाइनल गॉड भी लखती है एक में स्टडी पढ़ रहा था कि आजकल जादा तर जो फ्रेक्शर्स हो रहे हैं यंग जेनरेशन गो हो रहे हैं जब वो स्कूटर चला रहे हैं मोटर हाइकल चला रहे हैं बड़ी गरत तरह से चला रहे हैं कुछ तो बड़े अराम अराम से चलाएंगे दीरे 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 लो रिस्क लेते हैं मोटर हाइकल चलाते हैं दीरे दीरे ब्रेक्शर्स के मार मार के कुछ होते हैं मेडियो पर रिस्क लेते हैं आप मेरे सामने बैठे हैं ज्यादा तर इंसान ना मेडियूम रिस्क के होते हैं, आप सब रैशनल हो, ना ज्यादा ना कम, बीच बीच का, बीच बीच का, ठीक है? आप बताइए जी, मैं आपको कहूँ वीजे माल लिया, आप मिले नहीं हो वीजे माल लिया से, लेकिन आप उसकी कंपणी में काम करते ह आप, आप को कंपणी बीर बनाती है, किंग फिशर बीर बनाती है, पानी बनाती है, मिनरल वाटर, शाह बनाती है, विस्की बनाती है, आप उस कंपणी में काम करते हैं, आप नरायन मूर्ती को भी जानते हो, अब आप बदाएए दोलों की परस्नालिटी में कोई डिफरें कुन है जादा रिस्क कों लेता है वीजे माल राइन मूर्ती जादा अब नरायन मूर्ती के गर आप परस्टनालीटी देखे इंफुसिस का जो माली के जादा रिस्क नहीं थीक देख है moderate बोलता है ठीक बोलता है तीक का या मैं आप से पूझ रहा अगर आपकी working capital कम होनी चीए या जाद होनी चीए सोच के बताना है आपको एक लाग रुपे के ज़रूरत है आप अपनी जेब में एक लाग पचास थार लेके चलते हो तो आप risk ले रहे हो या risk नहीं ले रहे हैं नहीं ले रहे हैं एक लाग के ज़रूरत थी आप तो डेड़ लाग लेके चल रहे हो तो रिस्क किस बात का ले रहे हो रिस्क तो तब लोग है ना जब एक लाग के ज़रूरत थी और आप असी अजार लेके चल रहे हो नहीं समझ आया ये बात समझ आ रही है नहीं तो मैं आपसे यही कहने जा रहा हूँ लिखिये लिखिये in case of aggressive management thinking in case of aggressive management thinking philosophy अगर management की thinking aggressive है when low requirement of working capital will be there बई रिस्क तो तो भी लोगा न यह बात समझा रही है नहीं आ रही मैं एक sentence ओर लिखता हूँ पिर शायद आ रहे in case of conservative आप बदा रहा आपने अगर मेरी management conservative है अच्छा conservative कौन होते है कौन होते है conservative जो रिस्क लेना ही नहीं चाहते दरपोक किसम के बनिया company है मारवाणी company है बदाइए कुछ नेचर वाइस बड़े रिस्क कम लेते हैं पैसे को खर्च नहीं करते हैं अगर मैं रिस्क नहीं लोगा तो मेरी working capital की जो requirement है जो आप estimate करोगे वह ज़ाद होनी चाहिए कम होनी चाहिए आप आप तो एक finance manager होना आपको तो देखना है कि मेरे पास कितने पैस कंपनी को चलाने के लिए होने चाहिए तो अगर मेरी management बड़ी डर्पोग किसम की है तो बताइए मेरे पास working capital नॉर्मल से जादा होना चाहिए या कम होना चाहिए जादा होना चाहिए तब ही तो इसकम ले रहो तो आप हिल्स्टेशन जाते हो आपको 10,000 रुपे की दरूर होते हैं और आप डर्पोग किसम की हो आपने सीक्रेट पोकेट में 3,4 रुपे अलग से लग दी है बाहर पर टच करके फील करते हो है है ना है ना आप बदाएए आप ज्यादा पैसे लेकर जाओगे ना फैसे क्योंकि आप रिस्क नहीं लेते और आपको रिस्क लेना है त पांचे जारी ले चले देखिया कि जो होगा तो इसका मतलब अगर मैनेजमेंट आपकी एग्रेसिव है तो आपकी वर्किंग कैपिटल की रिक्वार्मेंट कम होगा मेरी बात समझ रहे है ठीक है अब आज यह थर्ड पॉइंट जो मैंने लिक्वाया था है राम इसकी तो पांता बदाओं उतनी कम है ओपरेटिंग साइकिल बस इसके बाद प्रेक्टिकल चुरूएन वाल है अभी और भी टेक्टर से दीरे दीरे करेंगे पहले आप एक आईडिया ले लिजे मैं मैं वर्किंग कैपिटल एस्टिमेट करना चाहता हूं उसके दो स्टेप्स है पह जरूरत है जरूरत है जरूरत है कितनी जरूरत है फिर कहां से आएंगे कहां से आएंगे वो पैसे कहां से आएंगे यह दो स्टेप रहे अब कितनी जरूरत है इसके लिए मैं अभी क्या कर रहा हूं फैक्टर देख रहा हूं उनका नाम है फैक्टर अफैक्टिंग वर्कि पताओ यह समझ आया दूसरा वेक्टर कौन सा देखा दूसरा management thinking तीसरा आप बताने जा रहा हूँ operating cycle कुछ तो ऐसे देख रहे हैं जो अभी खागेंगे मेरों को अभी बता रहो operating cycle operating cycle बता रहा हूँ खाने की क्या होता है मैं कहता हूँ operating cycle का मतलब होता है आपने journey कब शुरू की और journey खतम कब हुई आप बताइए सबसे पहले आपके पास cash होगा आप raw middle खरीदेंगे उसके बाद working process में conversion होगी उसके बाद finished goods बन जाएंगे फिर आप details में convert कर देंगे आपने पूंजी यहां लगाई और यह पूंजी दुबारा से पूंजी में convert होने में कुछ तो समय लगा होगा बताऊ हल्दी राम के यहां पर आप दही भल्ले खाने जाते हो आप बताएए हल्दी राम दही बल्ले बाला आप बताएए सुबह सुबह दही बल्ले बनवाता होगा दही खरीदता होगा आप शाम को जाते होगे लाइन लगा के पैसे देते हो ले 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 शाम तक उसका सारा समान बिक जाता होगा और कैश रोख़र में आयात हो, कैश बोरियों में डालते हैं, इतना कैश आता है, दिवाली आने वाली है, अगर मैं आप से पूछू कि हल्दी रहम की अपरेटिंग साइकल कितनी है, तो क्या एक दिन कह सकते है या नहीं सकते है, एक दिन भी पैसा ख़ंच हो जाता है, अच् अच्छा लाइंस्टोन आज खरीटती है पत्थर खरीटती है पत्थर बिहार से पत्थर आता है फेक्टरी में जाता है वर्क इन प्रोगर्स एक महिने लग़ाता है पत्थर से सीमेड बनने में अधगर्दी फिर एक महिने वो बहार देते हैं अपने डेटस को फिर कैश आता है बताएए किसकी ऑपरेटिंग सेखिल बढ़ी होगी हल्दी राम की ये लक्षमी सीमिन की मेरे इसाब से हल्दी राम की छोटी है और लक्षमी सीमिन की जाद है तो वर्किंग कैपिटल किसको जादा चाहिए होती हो बोलो बोलो पूसे बोलो जिसकी ऑपरेटिंग सेखिल जादा होती होगी उसी को तो जादा चाहिए होती होगी तो आपने एक लाइन लिखिया तो भूल भी गए क्या ये बात समझा लगी है लेकिन इसके बें पांच पुत्रें जैसे कुंती माता के पांच पुत्र थे मैं अभी पांडु की बात कर रहा हूँ पांडु से 5 थे आप बताएए बता सकते हैं 5 पांच पांडू के नाम क्या क्या थे ए अर जुप आगे ठीक है और नखुल थीक है बहुँ बढ़िया पांच पांडव आपने बताईए मैं इसी तरह से कह रहे हूँ operating cycle के भी पाँच पुत्र है एक है raw material cycle or stage एक का नाम है WIP एक का नाम है finish goods एक का नाम है debtors एक का कहना है पाँच है ये पाँचों समझने अगर ये समझ आगे तो आप समझेजिए working capital आदिते जादा समझ आगे आप पदाएए इसको मैं ऐसे सिंबॉलिक लिए लिखता हूँ R plus W plus F plus D minus C तो आप एक बार बुक में आजाएं और मैं चाहता हूँ कि आप पेज नंबर 3 में आजाएं 3 खोलिए बुक थोड़ा सा concept थोड़ा सा magic थोड़ा सा प्यार थोड़ा सा गुसा इसी से काम हो जाएगा थोड़ी किताब थोड़े concept थोड़े drama फिर थोड़े practical question हो जाएगा working capital आएए आप चेक करिए operating cycle क्या कहीं लिखा मैंने page number 3 में कहीं दिख रहे मोटी मोटी आखें दिये हैं बगवान में मोटी मोटी highlight करिए operating cycle थोड़ा एक दो line-up पढ़ लिजे बस operating cycle बहुत important है पढ़िए पढ़िए तो मैंने लिखाए जी longer longer the operating cycle high will be working capital requirement क्या आप इस बात से सहमत है O is equal to R plus W plus F plus D minus C अभी इसके उपर और बहुत कुछ बता रहे एक दो मिनट के बाप बता होगा पहले बता है यहां तक ठीक है अच्छा इसमें देखे ऊपर नीचे बड़े दरे फैक्टरस लिखे है इसी कोशन की उपर इसी कोशन में उपर देखे बड़े बड़े फैक्टरस लिखे है मैंने तो तीन ही बता है अभी 4-5-6 factors all भी है लेकिन अभी मैं चाहता हूँ तोड़ा प्रैक्टिकल करा दूँ आपको तो आप आज़ें एक concept नमबर 8 लिखना शुरू करता है थोड़ा सा पहले एक practical जुरूर कर ले समय हो गया काफी सारा फिर भी मैंने theory अभी बताई है अभी एक practical करेंगे चलिए heading लिखिए concept नमबर 8 steps for estimation of working capital requirement